नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम वैदिक गुरु में। दर्शकों, कहा जाता है कि ज्योतिष का सागर अथाह होता है और इसके कुछ मोती हम आपको चुनकर भेंट करते हैं ताकि आप अपने जीवन को सजा सकें, संवार सकें। इसी प्रयास में एक बार फिर से हम लेकर आए हैं कार्यक्रम वैदिक गुरु। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं tarot card reader Sheenam Verma ji, जिनसे आज हम जानेंगे टैरो कार्ड के बारे में बहुत कुछ, साथ साथ करेंगे आपकी समस्याओं का समाधान भी। तो स्वागत करते हैं शीनम जी का स्टूडियो में। शीनम जी, बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार। आज मैं आप सबको टैरो रीडिंग, टैरो कार्ड्स के बारे में बहुत कुछ बताने वाली हूँ, जिससे आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपको बहुत ज़्यादा जानकारी मिलेगी, जिससे आप अपनी लाइफ के बारे में जान पाएंगे। बहुत से लोगों को टैरो रीडिंग, टैरो कार्ड्स क्या होते हैं, टैरो कार्ड्स कैसे आए, क्या हुआ, कुछ नहीं पता है। तो मैं आज इस वीडियो में, इस चैनल में यही बताने आई हूँ कि आज टैरो रीडिंग में क्या किया जाता है और ये कैसे आए और ये हमारी लाइफ में कैसे हेल्प करते हैं। टैरो कार्ड्स बेसिकली हमारी लाइफ के इवेंट्स को बताते हैं, हमारी लाइफ में क्या होने वाला है, क्या चल रहा है, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, ये सब हम टैरो कार्ड्स के थ्रू जान सकते हैं। टैरो कार्ड्स में 78 कार्ड्स हैं, जिसमें हमारी 56 माइनर अरकाना है एंड 22 मेजर अरकाना है। माइनर अरकाना कार्ड्स जो हैं वो हमारी लाइफ के छोटे-छोटे इवेंट्स, जो डेली इवेंट्स हैं, लाइक आज हमारे दि-, दिन में क्या होने वाला है, कल क्या होगा, या daily to day to day predictions देते हैं। और जो मेजर अरकाना के कार्ड्स हैं वो हमारी लाइफ के बड़े इवेंट्स को बताते हैं। अभी बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता है कि मेजर अरकाना, माइनर अरकाना क्या होता है। तो जो अरकाना है, अरकाना मीन्स सीक्रेट्स, हमारी लाइफ के सीक्रेट्स, हमारी लाइफ के जो डीप सीक्रेट्स हैं कि हमारी लाइफ में क्या है और कुछ लोगों को पता ही नहीं है। तो हमारी लाइफ के जो सीक्रेट्स हैं वो टैरो कार्ड्स रिवील करते हैं और आज मैं वही सीक्रेट्स रिवील करने वाली हूँ कुछ अपने ऐसे लोगों के जो मुझे बताएंगे अपने क्वेश्चंस और मैं उनकी हेल्प करूँगी।
जी, तो आपने संकेत दे दिया और ये बता दिया कि क्या कुछ है इन टैरो कार्ड्स में, लेकिन अब सवाल ये उठता है, लोग तभी इन पर विश्वास करेंगे जब हम इसके इतिहास को थोड़ा सा जान लेंगे, क्योंकि जब हम जड़ों को जान जाते हैं तो अच्छा लगता है उससे कुछ ना कुछ सॉल्यूशन प्राप्त करना।
बिल्कुल, टैरो कार्ड्स एक्चुअली आए थे यूरोप में, इंट्रोड्यूस किए गए थे ये, और इंट्रोड्यूस करे वहाँ पे कैसे हुआ कि नॉर्मली जो किंगडम्स थे कार्ड्स प्ले कर रहे थे, खेल रहे थे, मतलब ये प्लेइंग गेम ही थी एक नॉर्मली।
जी।
और खेलते खेलते उन्होंने देखा कि जो हमारी वॉर्स हो रही हैं या कोई भी इवेंट्स हैं, जो पिक्चर आ रही है उस पिक्चर के अकॉर्डिंगली वो ट्रू होते जा रहे हैं। और उनको लगा कि ये तो हमें लाइफ की प्रिडिक्शंस दे रहे हैं, तो नॉर्मली उसके साथ बस उन्होंने ट्राई करना शुरू किया और देखा ये तो सच हो रहे हैं। एंड then ये एक डिवाइन टूल बन गया जो कि हमारी लाइफ में प्रिडिक्शंस करने लग गया और ये आज इंडिया में भी और हर जगह पूरी वर्ल्ड में बहुत फेमस हो चुका है। हम टैरो कार्ड से जितनी डीपली सीक्रेट्स जान पाते हैं, नॉर्मली हम अ, बाकी कहीं टूल्स में ऐसा नहीं होता है।
जी, और कहा भी जाता है कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, तो एक आविष्कार ये लोगों ने कर लिया, उनको आवश्यकता थी और वैसे ही टैरो कार्ड्स हमारे सामने हैं और तब से चली आ रही परंपरा आज तक जीवित है।
जी। बिल्कुल।
इसका मतलब कुछ ना कुछ तो ऐसा सार है इसमें जिसकी वजह से आज ये हमारे मददगार है।
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है टैरो कार्ड्स। टैरो कार्ड्स तो एक बहुत डिवाइन ऐसा टूल है जो हमारी लाइफ में बहुत हेल्प करता है, हमारी लाइफ की प्रेडिक्शंस को हर पर्सन के लाइफ में बहुत हेल्प करता है। आज की डेट में हर इंसान टैरो कार्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ट्रस्टफुल हो चुका है कि नहीं, टैरो कार्ड्स जो हैं वो बिल्कुल एक्यूरेटली ही बताएंगे।
जी, अगर बात यहाँ पर हो रही है कि टैरो कार्ड बताएंगे तो कितना परसेंट हम माने कि सही जानकारी होती है?
टैरो कार्ड्स हमारी जो बेसिकली देखा जाए हमारी लाइफ के जो सेवेंटी परसेंट इवेंट्स हैं वो फिक्स्ड किए हुए हैं। गॉड ने, यूनिवर्स ने हमारी लाइफ के सेवेंटी परसेंट इवेंट्स फिक्स्ड हैं और वो फिक्स्ड इवेंट्स हमारे कोई भी डिवाइन टूल्स हैं वो हमारे को प्रिडिक्शंस देते हैं। लाइक कि टैरो कार्ड्स हैं, that is जो वो भी एक डिवाइन टूल है जो हमें हेल्प करता है। हमारी लाइफ के सेवेंटी परसेंट जो हैं वो हमें uh, इसके टैरो कार्ड्स के थ्रू हम बता सकते हैं। और बाकी के थर्टी परसेंट भी लोग कहेंगे कि थर्टी परसेंट को क्या करें, तो थर्टी परसेंट डेफिनेटली अगर कोई ऐसा कार्ड है कि आपको प्रॉब्लम दे रही है, आपकी लाइफ में कोई ऐसी चीज़ें हैं जो आपको नेगेटिव इम्पैक्ट्स दे रही हैं, तो वो टैरो कार्ड्स के थ्रू आपको ऐसी रेमेडीज़ बताई जाएंगी जो आपके खुद के कर्मों के अकॉर्डिंगली की जाएगी। आप खुद करेंगे उसको तो नॉर्मली अपने हाथ से वो आपका क्रिया का मान कर्म कहा जाएगा उसको, and then you will get results कि आपकी लाइफ में चीज़ें धीरे धीरे करके सही होती जाएंगी। और जो सेवेंटी परसेंट फिक्स्ड किए हुए इवेंट्स वो तो जो टैरो कार्ड से डेफिनेटली सही ही बताएंगे आपको और बिल्कुल एक्यूरेट प्रेडिक्शंस देते हैं कार्ड्स।
चलिए, तो बहुत ही सही प्रेडिक्शन होता है, ये शीनम जी ने बता दिया है। और यही जानकर देखिए हमारे पास मेल भी आ चुकी है।
जो सेवेंटी परसेंट प्रेडिक्शन सही है वो जो हमारी लाइफ के फिक्स्ड इवेंट्स हैं वो सही हैं और फ्यूचर डेफिनेटली चेंजेबल है। बहुत से लोग एक्चुअली हम जो मुझसे क्वेश्चन भी करते हैं क्या हमारा फ्यूचर बता सकते हैं टैरो कार्ड्स, तो मैं आज एक नॉर्मली चीज़ बताती हूँ कि हमारा फ्यूचर हमारे खुद के हाथ में होता है। ठीक है, हमारी लाइफ के जो इवेंट्स हैं वो फिक्स्ड हैं, वो टैरो कार्ड्स बताते हैं नो डाउट, और वो चीज़ होती भी है। लेकिन अगर आपको पता है कि ये चीज़ हमारी लाइफ में होने वाली है तो आप अपने रेमेडीज़ से, अपने कर्मों से उसे चेंज कर सकते हैं। आप, आपको पता है मेरी लाइफ में एक बिजनेस का या फिर फाइनेंशियली कोई स्ट्रगल चल रहा है, तो आप क्या करेंगे, आपको टैरो कार्ड्स में आ गया कि इतने इतने टाइम में आपको प्रॉब्लम्स होने वाली हैं, ये चीज़ें आपकी लाइफ में होने वाली हैं, क्योंकि टैरो कार्ड्स ने तो प्रेडिक्शंस दे दी हैं अपने फ्यूचर की लेकिन उसके बाद आपको अब उसे ठीक करना है। आप उस अपने उस फ्यूचर को चेंज करोगे, अपने रेमेडीज़ करोगे, आपको जो टैरो कार्ड्स के थ्रू रेमेडीज़ दी जाएंगी आप उसे करेंगे और धीरे धीरे करके वो चीज़ें आपकी लाइफ में स्मूथ होती जाएंगी। And you are the own creator of your future, खुद आप अपना फ्यूचर बनाएंगे इससे।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात यहाँ पर आपने कह दी है कि हम खुद अपना भाग्य निर्माता हम खुद हो सकते हैं अगर हम अच्छे कर्म करते हैं तो।
बिल्कुल
आगे बढ़ते हैं शीनम जी, और ये महिमा सचदेवा जी की मेल हमारे पास आ चुकी है। ये लिख रही हैं कि इनके करियर में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल बना रहता है, स्टेबिलिटी नहीं है इनकी जॉब में, तो ये कब तक पॉसिबल हो जाएगा?
देख लेते हैं महिमा सचदेवा जी आपके लिए कार्ड्स क्या कहते हैं।
हम्म जी, तो कार्ड शफल हो रहे हैं और देख लेते हैं कि कार्ड्स क्या कह रहे हैं आपके बारे में।
महिमा सचदेवा जी, इस वक्त आप अपनी चीज़ों को बैलेंस करने में बहुत बिजी हैं और आपका जो मन है वो भी बैलेंस नहीं है। आप कोशिश कर रहे हैं कि मैं इधर से उधर काम में शिफ्ट करूं, लेकिन कहीं ना कहीं आप एक जगह काम करते हैं और आपका मन करता है कि नहीं ये चीज़ें यहाँ पे मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिली, then you shift to another. तो चीज़ें इसीलिए वो आपके लाइफ में प्रॉब्लम दे रही हैं। आपको वो चीज़ें नहीं करनी है। आपको सबसे पहले जो कार्ड्स गाइड कर रहे हैं, सबसे पहले तो अपने आप को ना बिल्कुल नॉर्मल लेके चलो। अपनी लाइफ में आपको ग्रोथ अच्छी है, लेकिन अपना मन पहले अपने मन को स्टेबल करिए, तभी आपका करियर स्टेबल होगा। आप अपना मन स्टेबल करेंगे, नॉर्मली धीरे धीरे करके चीज़ें ट्रैक पे आती जाएंगी। पहले अपना माइंड बनाइए कि आपको कहाँ पे अपना जो अपना प्रोफेशन है, आपका जो जॉब है, आपको कहाँ पे सूट करती है। उसके बाद धीरे धीरे करके वो नॉर्मल होती जाएंगी चीज़ें। सूर्यदेव को आप जल दें, सूर्यदेव को जल दें तांबे के लोटे में, और उसमें आप थोड़ा सा गुड़ और चावल मिलाकर, और सुबह के टाइम संडे से स्टार्ट करना है आपने इसको। और सुबह के टाइम जब सूर्य उदय होता है उसके एक से दो घंटे के अंदर अंदर आपने सूर्यदेव को जल देना है। और ये संडे से स्टार्ट करके आपने कंटिन्यू डेली करना है। और साथ ही साथ आप गायत्री मंत्र का इसके चैंटिंग भी करें, इससे आपकी लाइफ में बहुत अच्छी ग्रोथ होगी।
जी,
और सूर्य गायत्री मंत्र के साथ साथ एक और मंत्र भी है, ओम घृणीम सूर्याय नमः, आप इसका भी चैंटिंग करें तो धीरे धीरे करके चीज़ें बिल्कुल सही हो जाएंगी आपकी लाइफ में। Thank you.
यहाँ पर बहुत अच्छी बात शीनम जी ने बताई है कि किस तरह से हम अपनी चीज़ों को ठीक कर सकते हैं, अपने कर्म अच्छे रखें तो हमारे लिए बहुत बेहतर होता है। और जैसी हम सोच रखते हैं, जैसा कि अभी हमारे पास मेल आया था, उनको लग रहा था कि स्टेबिलिटी नहीं है, लेकिन अगर आप सकारात्मक सोच रखेंगी तो आपके जीवन में बेहतर होगा। और बाकी जो उपाय आपको बताए गए हैं ज़रूर करते रहिए और ज़रूर हमें बताइएगा कि कैसा रहा आपका आने वाला भविष्य। आगे बढ़ते हैं शीनम जी, अगली मेल ले लेते हैं। हमारे पास ये आई हुई है अर्जुन कोहली जी की। आ, लिख रहे हैं कि विवाह के लिए काफ़ी समय से प्रयासरत हैं और बात बनते बनते रह जाती है, क्या वजह है? क्या कोई ग्रह इसमें रुकावट डाल रहा है? क्या हमारे लिए रेमेडी हो सकती है? क्योंकि इनकी उम्र हो चुकी है तीस वर्ष की।
आपने क्या नेम बताया?
अर्जुन कोहली।
अर्जुन कोहली। अर्जुन कोहली जी, हम आपका देख लेते हैं कि आपकी शादी कब तक होगी। थर्टी इयर्स ऑलरेडी हो चुके हैं।
दो साल तक आपकी शादी के बहुत अच्छे योग हैं और आपकी दो साल तक जब शादी होगी तो आपका पार्टनर भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। अभी आपको रेमेडीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर अभी आप शादी करते हैं तो वो शादी आपको प्रॉब्लम भी दे सकती है। तो अभी आप रेमेडीज़ मत करिए, क्योंकि दो साल के अंदर अंदर आपके वैसे भी बहुत अच्छे चांसेस हैं शादी होने के, इसीलिए मैं रेमेडीज़ नहीं दे रही हूँ। तो आप वेट करिए और अपने अच्छे पार्टनर का कि आपको अच्छा पार्टनर मिले जिसके साथ आपकी लाइफ लॉन्ग रिलेशनशिप चले। ओके,
तो अर्जुन जी, आपको शुभ सूचना मिल गई है। उम्मीद करते हैं कि आपको जो बताया गया है वो आपने बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। फिर भी आपके जीवन में कोई भी समस्या है, आपको लगता है कि उसका निदान नहीं हो रहा है, तो डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। बाकी दर्शकों से भी हम कहना चाहेंगे कि आपके जीवन में शारीरिक, मानसिक, आर्थिक कोई भी समस्या है तो टैरो कार्ड के माध्यम से उसका निदान हो सकता है। डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे शीनम जी और टैरो कार्ड के बारे में और चर्चा जारी रखते हैं, क्योंकि जिज्ञासा बढ़ती जाती है जो हमारे दर्शक हैं उनके लिए भी, और मुझे खुद भी ये जिज्ञासा है कि कार्ड्स की जो एनर्जी है वो किस तरह से वर्क करती है, क्योंकि ये देखने में तो ताश के पत्ते जैसे लगते हैं, लेकिन आप शफल करते हैं और कहा जाता है कि जब एक व्यक्ति का प्रिडिक्शन किया जाता है उसके बाद दोबारा कार्ड्स को एनर्जाइज किया जाता है, क्या ये सच है?
बिल्कुल बिल्कुल। जब जो मेनली एनर्जीज़ की अगर बात की जाए तो हम लेके चलेंगे पॉजिटिव एनर्जीज़। हमारी लाइफ में एनर्जीज़ बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं, क्योंकि जब हम पॉजिटिव हैं तो हमारी लाइफ में हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट्स ही रहेंगे। अब एनर्जीज़ का क्या है, जैसे हम टैरो रीडिंग करते हैं तो हम एक, एक क्लाइंट की हम रीडिंग कर रहे हैं तो ऑब्वियसली उसकी एनर्जीज़ क्या है, नेगेटिव है, पॉजिटिव है। और ऑलमोस्ट जो क्लाइंट्स हैं वो नॉर्मली कोई परेशान है, कोई नेगेटिव हो रहा है इस वक्त, तभी वो एक टैरो रीडर और एक एस्ट्रोलॉजर के पास जा रहा है। तो हमने इसीलिए जब हम कार्ड्स को देखते हैं, एक बंदे को हम, एक क्लाइंट को हम देखते हैं और उसके बाद हम उसको अगेन एनर्जाइज करते हैं सो that कि उसकी एनर्जीज हम क्लींस करते हैं। और एनर्जीज़ में हम पॉजिटिव का ये कहते हैं कि हमें पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। जो भी रीडिंग कर रहा है, ऐसा नहीं है कि टैरो रीडिंग हम नॉर्मली कोई भी कर लेता है, आपने सीख लिया और कोई भी कर लेता है, ऐसा नहीं होता है। हमें टैरो रीडिंग करने के लिए बहुत पॉजिटिव होना ज़रूरी है, मेडिटेट करना बहुत ज़रूरी है। अकल्ट साइंस इंस्टीट्यूट से मैंने किया है और उन्होंने मुझे खुद ये चीज़ समझाई है कि अपने लिए टाइम निकालें, मेडिटेट करें। मेडिटेट करेंगे हमारा मन शांत रहेगा, हम पॉजिटिव रहेंगे। हम पॉजिटिव रहेंगे तो हमारे पास कोई क्लाइंट आ रहा है, हमारे पास कोई आ रहा है तो हम उसको भी अपनी पॉजिटिव एनर्जीज ट्रांसफ़र कर पाएंगे, क्योंकि this is the transfer of energies. इसीलिए जो एनर्जीज़ है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। नॉर्मली भी हमारे किसी भी पर्सन की लाइफ में एनर्जीज़ बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं कि हम जब पॉजिटिव रहते हैं, अपने थॉट्स को पॉजिटिव रखते हैं, खुद पॉजिटिव रहते हैं, तो हम यूनिवर्स तक अपने वाइब्रेशंस भेज रहे हैं और वो यूनिवर्स वही चीज़ हमें क्रिएट करके, रिक्रिएट करके हमारी लाइफ में उसको रियल में सेंड कर रहे हैं। इसीलिए हम इस चीज़ को बहुत मानते हैं कि energies are really important to play any thing in life. So अपनी लाइफ में अपनी एनर्जीज़ को बहुत पॉजिटिव रखें और उससे आपकी लाइफ बहुत पॉजिटिव होती जाएगी, खुद ही आपको चेंजेस लगेंगे। क्योंकि पर्सन्स नॉर्मली ये सोचते हैं कि पता नहीं ऐसा होगा या नहीं होगा, काश ऐसा रहेगा या नहीं, लेकिन जब हम देख रहे हैं कि हम काश सोच रहे हैं तो वो काश ही रह जाता है, वो रियल नहीं होता है।
जी।
इसलिए सोचो कि yes definitely I trust and I believe and I will receive, हमें वो चीज़ ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल।
एंड, एंड, जो कार्ड्स हैं वो वही चीज़ हमें बताते हैं, हमें यूनिवर्स के साथ कनेक्ट करते हैं टैरो कार्ड्स।
बहुत अच्छी बात यहाँ पर आपने कही है कि सोच बदलिए तो दुनिया ज़रूर बदलेगी, नज़रिया बदल बदलिए और समाज, देश अपने आप बदलेगा और साथ-साथ आपका जीवन भी बदलेगा। तो इस सोच को ज़रूर रखिएगा कि जो आप काम करने जा रहे हैं निश्चित तौर पर वो बनेगा। बाकी टैरो कार्ड्स आपकी मदद करने के लिए, आपका मार्गदर्शन करने के लिए हैं। साथ-साथ शीनम जी आपका मार्गदर्शन कर रही हैं, आपको बता रही हैं कि किस तरह से आपके जीवन में कोई भी समस्या है तो उसका समाधान है, क्योंकि समस्या जब बनती है तो समाधान उसका अपने आप बन चुका होता है। ये कुदरत हमसे कहती है, ये प्रकृति हमसे कहती है। तो हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं शीनम जी, और हमारे पास मेल आई हुई है रोहित जी की। आ, कह रहे हैं कि बहुत अच्छा लग रहा है मुझे इस कार्यक्रम के ज़रिए ये पता चल रहा है कि टैरो कार्ड हमारी जो दिनचर्या है उसके बारे में बता देते हैं, छोटी-छोटी और बड़ी-बड़ी सभी बातें बताते हैं।
बिल्कुल।
आ, जानना चाहते हैं कि इनका जो बैग है वो कहीं खो गया था जिसमें इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स इनके हैं, तो क्या खोई हुई चीज़ों के बारे में भी टैरो कार्ड्स बताते हैं?
बिल्कुल, खोई हुई चीज़ों के बारे में भी टैरो कार्ड्स बताते हैं। टैरो कार्ड्स में हर एक कार्ड एक डायरेक्शन भी हमें देता है।
हम्म।
हर एक कार्ड में एक डायरेक्शन, एक कार्ड डायरेक्शन से लिंक्ड है। जब हम कोई पर्सन हमें पूछता है कि हमारी ये चीज़ खो चुकी है तो हम उसको डायरेक्शन बताते हैं कि आप इस, अ, आपकी जो कार्ड्स आएंगे उसके बेस पे हम उसका डायरेक्शन बताएंगे कि आपके ये चीज़ इस डायरेक्शन में कहीं खो चुकी है, सो that उस पर्सन को बहुत ईजी रहे उस डायरेक्शन में जाकर वो चीज़ ढूंढने में। और अगर ऐसा कुछ लगता है कि उसमें रेमेडीज़ की ज़रूरत है, वैसे तो इसमें कोई ऐसी खास रेमेडी होती नहीं है, लेकिन कुछ स्विच वर्ड्स और स्विच फ्रेज होते हैं जो हम बताते हैं सो that universe तक हमारी वाइब्रेशंस जाएं, हमारे थॉट्स जाएं और यूनिवर्स उस चीज़ को हमारी लाइफ में मिरेकल की तरह क्रिएट कर दे।
जी, तो बताइए कि रोहित जी का खोया हुआ जो बैग है वो कब तक मिलेगा और मिलेगा या नहीं, ये भी इनका सवाल है।
बिल्कुल जी। इनका बैग इनके किसी फंक्शन वाले एरिया में खो गया है जहाँ पे कोई फंक्शन चल रहा था, और डायरेक्शन I think वो ईस्ट में है। आप अपने ईस्ट डायरेक्शन में किसी फंक्शन को आपने अटेंड किया था और आपके उसी बैग में I think, अ, पड़े हुए थे आपके डॉक्यूमेंट्स। सो आप अपने उस जगह पे जाकर एक बार चेक कीजिए, मे बी आप कहीं मैरिज में गए हो या फिर अपने किसी, अ, ऑफिस के गेट टुगेदर में थे, वहीं पे आपका वहाँ बैग आपको कोई, अ, खो चुका है। सो आप जा सकते हैं, मिल जाएगा, कोशिश करिए मिल जाएगा, होगा वहीं पे।
तो दर्शकों, शीनम जी लगातार हम सभी का मार्गदर्शन कर रही हैं, आपको बता रही हैं कि आपके जीवन में शारीरिक, मानसिक, आर्थिक कोई भी समस्या है तो उसका निदान टैरो कार्ड के माध्यम से हो सकता है। क्योंकि यदि आप किसी दोराहे पर खड़े हैं, आपको लगता है जीवन में भटकाव है, तो हर भटकाव समाप्त हो सकता है। प्रयास है एक कदम आपको भी आगे बढ़ाने की, क्योंकि जब आप प्रयास करेंगे तभी आपकी समस्या का समाधान आपको मिलेगा, क्योंकि समाधान आप तक चलकर नहीं आएगा, आपको स्वयं समाधान तक पहुंचना होगा। और कैसे पहुंचना होगा इस बारे में हमें मदद कर रही हैं शीनम जी। शीनम जी आगे बढ़ते हैं और जब बात टैरो कार्ड की होती है तो बहुत सारे सवाल ये उठते हैं कि आ, बात हम कर रहे हैं यूरोप की विधा की, टैरो कार्ड्स हैं, आपने बताया कि यूरोप की एक विधा है, लेकिन जब उपाय आते हैं तो वैदिक उपाय आते हैं, ग्रहों से जुड़े उपाय आते हैं, ऐसा क्यों?
जी। जो टैरो कार्ड्स हैं उसमें नाइन प्लैनेट्स भी हमें बताए जाते हैं।
हम्म।
टैरो का हमारे जो नाइन प्लैनेट्स हैं वो हमें टैरो कार्ड्स, जैसे हम कोई कार्ड ले रहे हैं, कोई हमें क्लाइंट पूछ रहा है कि हमारी लाइफ में लाइक करियर की कोई प्रॉब्लम है, और जब हम कार्ड्स ले रहे हैं तो डेफिनेटली ऐसा कोई कार्ड आ गया जिस जो मतलब टू है चंद्र का, फर्स्ट सन, टू चंद्र, थर्ड बृहस्पति, इस तरह से कोई कार्ड्स आ रहे हैं और वो कार्ड्स नेगेटिव है और वो जो प्लैनेट का नंबर है वो हमें पॉजिटिव, वो हमें नेगेटिव मिल गया है नेगेटिव कार्ड में, सो that वो उसका जो प्लैनेट है वो नेगेटिव वीक है, वो उसको प्लैनेट प्रॉब्लम कर रहा है। सो हम उनको उस प्लैनेट के अकॉर्डिंगली वो देते हैं। सपोज सन है, कार्ड में पिक्चर्स के अकॉर्डिंग भी हम बता सकते हैं कि कोई सन है, सन उसमें गलत सिचुएशन में है, गलत तरीके से उसकी पिक्चराइज है, तो वो भी हम उसमें कहते हैं कि हाँ वो सन उसको प्रॉब्लम कर रहा है। चंद्र में कोई प्रॉब्लम है वो भी इसमें कहते हैं। शनि का भी आता है, शनि की भी ऐसी दशाएं उसमें नेगेटिव है, पॉजिटिव है। सो इस तरीके से भी हम कार्ड्स की पिक्चर के अकॉर्डिंगली, कार्ड में वो पिक्चर पॉजिटिव वे में है या नेगेटिव वे में है, इस तरीके से हम बता सकते हैं कि हमारा वो प्लेनेट हमें प्रॉब्लम कर रहा है। इस तरह से हम उसमें फिर रेमेडीज़ देते हैं जो कि ग्रहों से रिलेटेड होती है, और फिर हम उस पर वर्क करके अपनी लाइफ में स्मूथनेस ला सकते हैं।
जी, आगे भी आपसे बहुत कुछ जानेंगे, चर्चा जारी रहेगी। फिलहाल एक मेल है हमारे पास, ये आई हुई है astha महेश्वरी, विपिन महेश्वरी जी की ये मेल है। लिखते हैं कि इनका विदेश में सेटल होने का विचार है, क्या ये सपना सच हो पाएगा?
astha महेश्वरी जी, हम अभी देखते हैं आपका अब्रॉड का।
देख लेते हैं कि आपका सपना साकार होगा या नहीं, या होगा तो कब तक होगा।
अभी कुछ टाइम लग जाएगा आपका अब्रॉड में सपना पूरा करने का। थोड़ा सा हार्ड वर्क करना शुरू करिए, क्योंकि आपके जो वहाँ पे थोड़ा सा जो प्रोफेशनलिज्म वर्क लाइफ है आपके हस्बैंड का, जो वो ट्राई कर रहे हैं वो थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा है, और हो सकता है आपको वीज़ा में भी प्रॉब्लम आए, तो आप थोड़ा सा रेमेडीज़ भी करिए इस चीज़ के लिए। आप सूर्यदेव को जल चढ़ाएं, आपको बहुत अफेक्ट पड़ेगा उसका, क्योंकि आपको सबसे पहले तो नॉर्मली अपनी लाइफ में अपने प्लैनेट्स को ठीक करना, अपनी करियर को ठीक करना, क्योंकि करियर में प्रॉब्लम है तो इस वजह से आपको अब्रॉड जाने में प्रॉब्लम होएगी। सूर्यदेव को ही जल चढ़ाएं, क्योंकि करियर रिलेटेड कोई भी क्वेरी आती है तो मैं हमेशा यही कहूँगी कि सूर्यदेव को जल चढ़ाएं, क्योंकि सूर्यदेव ही हैं जो हमें करियर में ग्रोथ देते हैं, हमारी लाइफ में हमें सक्सेस देते हैं। तो पहले अपने करियर को ठीक करिए, उसके बाद आप विदेश जाने का सोचिएगा, क्योंकि अभी कोई चांसेस नहीं है।
चलिए, इनका मार्गदर्शन आपने कर दिया। आगे बढ़ते हैं। तमन्ना जी की ये मेल हमारे पास आई हुई है। अ, लिख रही हैं कि अ, ये चाहती हैं कि इनका जो बिज़नेस करने का सपना है वो पूरा होगा, लेकिन ये भी जानना चाहती हैं कि बिज़नेस करें या जॉब करें।
आपने क्या नेम बताया?
तमन्ना।
तमन्ना का। बिजनेस करें या जॉब?
तो देख लेते हैं तमन्ना जी, आपकी जो तमन्ना है वो कब तक पूरी होगी और क्या कहते हैं आपके कार्ड्स?
तमन्ना जी, आप बिज़नेस में आ, करेंगे ट्राई तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आपका अगर आप जॉब करते हैं तो आपको बहुत स्ट्रगल रह सकता है उसमें। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो आपका उसमें हार्डवर्क भी बहुत दिख रहा है और आपके धीरे धीरे करके मनी ग्रोथ भी उसमें रहेगा, फाइनेंशियल भी आपको बहुत अच्छा इफेक्ट देगा अगर आप बिज़नेस करते हैं। क्योंकि जॉब में इस वक्त ऐसा लग रहा है कि जॉब टाइप के आप हैं नहीं, आपका जो नेचर है वो काफ़ी बॉजी टाइप है और आप अपने ऊपर किसी को वही नहीं देख पाएंगे। तो अगर आप बिज़नेस करेंगे तो वो आपको रिजल्ट्स भी अच्छे देगा और आपकी लाइफ में फाइनेंशियली भी बहुत आपको बेनिफिशियल रहेगा। Thank you.
जी, आगे बढ़ते हैं। रागिनी जी की ये मेल हमारे पास आई हुई है। लिख रही हैं कि इनके घर में तनाव बहुत रहता है और हस्बैंड वाइफ की आपस में निभती नहीं है, तो ये क्या संभव होगा कि रिश्ते बेहतर बन सकें?
Okay.
देख लेते हैं रागिनी जी कि आपका जो सवाल है वो कार्ड्स आपके बारे में क्या कहते हैं।
अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम दो, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करो, हो सके तो कहीं घूमने वूमने जाओ, तभी थोड़ा सा ठीक होएगा। अदरवाइज़ तो ऐसे तो स्ट्रेस में इस वक्त ऐसा हो रहा है कि आप अपने ही काम में बिजी हैं, वो अपने ही काम में बिजी हैं, और आपके हस्बैंड फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा इस वक्त स्ट्रेस में चल रहे हैं, जिस वजह से वो अपनी फैमिली को और अपने वाइफ आप मतलब मेनली आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं, जिस वजह से उनको इस वक्त परेशानियाँ बहुत दिक्कत दे रही हैं। तो आप ऐसा करिए, आप अपने हस्बैंड और आप अपने हस्बैंड के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करें, जिससे धीरे धीरे करके सब कुछ ठीक होएगा और अपने हस्बैंड को भी थोड़ा सा उस चीज़ में आपको हेल्प मिलेगी, आपके हस्बैंड भी रिलैक्स फील करेंगे। अपने घर में लक्ष्मी नारायण जी की फ़ोटो लगा लीजिए, जहाँ पे आपको ज़्यादा आपकी ज़्यादा नज़र पड़े, जहाँ पे आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, वहाँ पे लक्ष्मी नारायण जी की अपनी फ़ोटो लगाएं। ये रेमेडी आप करें, इससे आपकी मैरिड लाइफ में बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। और ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः इस मंत्र की चैंटिंग आप सुबह करें जब भी पूजा करते हैं 108 बार, तो आपके हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में थोड़ा सा धीरे धीरे करके चेंज आने लगेंगे और धीरे धीरे करके बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकिन जो कारण है, जो तनाव बना हुआ है, वो इसीलिए बना हुआ है क्योंकि आपके हस्बैंड इस वक्त अपने काम को लेकर और अपने फाइनेंस को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है।
शीनम जी, अगला जो मेल है हमारे पास वो आया हुआ है किशोर जी का। लिख रहे हैं कि जो इनका बेटा है वो गलत संगत में पड़ गया है, क्या ये संगत, बुरी संगत छूटेगी उससे और क्या उपाय हो सकता है?
जी
देख लेते हैं किशोर जी के कार्ड्स आपके बेटे के बारे में क्या कहते हैं।
किशोर जी, अभी आपका बेटा जो है वो कहीं ना कहीं से मैनिपुलेट हो रहा है। आपके बेटे की जो संगत है वहाँ पे आप वहाँ पे उसको कोई ऐसा पर्सन है जो बहुत मैनिपुलेट कर रहा है रिलेटेड टू रॉन्ग थिंग्स, कोई भी वो गलत चीज़ें कर रहा है, उसकी वजह से कोई थर्ड पर्सन पार्टी है जो उसको मैनिपुलेट कर रही है। सो आप उसको थोड़ा सा देखें कि वो कहाँ से दिक्कत आ रही है और उस पर थोड़ा सा वर्क करें सो that आपका बेटा थोड़ा सा सही डायरेक्शन में चले। अभी तो यही गाइडेंस आपके लिए आ रही है। और अपने बेटे को थोड़ा सा शिव, थोड़ा सा ये जो है रेमेडी मैं बता रही हूँ वो आप करें। अपने बेटे के लिए आप शिव मंदिर जाएं और अपने बेटे को भी लेके जाएं और शिव जी पे वो जल चढ़ाएं और वो जल उसके ऊपर छींटे अपने ऊपर लगाए और उससे उसको थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा, उसको फील अच्छा होगा और गलत संगत में जाने से वो थोड़ा सा बचेगा। <laughs> तो आप ये चीज़ करिए। ओके
जी, आगे बढ़ते हैं। राहुल जी का ये सवाल है हमारे पास, लिख रहे हैं कि ये किसी कोर्ट केस में फंस चुके हैं और उससे निकलना इनके लिए बहुत मुश्किल हो गया है, किस तरह से ये निकल पाएंगे और निकल भी पाएंगे या नहीं?
राहुल जी।
जी
जी राहुल जी आपका देख के बताते हैं। आप निकल जाएंगे, अभी थोड़ा सा थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आएंगी, आप हो सके तो अपना एडवोकेट चेंज करें, तभी आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं क्योंकि वहाँ पे एडवोकेट सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा है। अपना एडवोकेट चेंज करेंगे तो आपकी जो लीगल प्रॉब्लम है निकल जाएंगे उसके आप पास से। और सेकंड थिंग, जो टाइमिंग आपका आ रहा है मई तक, मई 2024 तक आपके पूरे चांसेस हैं कि आप उस प्रॉब्लम से निकल जाएंगे। Thank you.
चलिए, आपके लिए खुशखबरी है कि आप उस प्रॉब्लम से निकल जाएंगे जिससे आप परेशान हैं। तो ऐसे बहुत सारे उपाय यहाँ पे शीनम जी हमें बता रही हैं जिसके माध्यम से आप अपनी प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं। ना सिर्फ प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं बल्कि आपका जीवन खुशहाल भी हो सकता है, आपके मन मुताबिक भी हो सकता है। कैसे होगा ये टैरो कार्ड्स लगातार आपको बता रहे हैं। यदि आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं शीनम जी, और पूजा सैनी जी का ये हमारे पास मेल आया हुआ है। लिख रही हैं कि ये अपना खुद का घर बनाना चाहती हैं। लिख रही हैं कि इनके पास घर तो है लेकिन वो घर वालों का घर कहा जाएगा, अपनी इनकम से बनाने का सुख ये प्राप्त करना चाहती हैं।
बिल्कुल।
क्या ये पॉसिबल होगा?
अभी देखते हैं पूजा जी आपका सवाल।
देख लेते हैं पूजा जी, आपका सपना साकार होगा, कब तक होगा, आपके सपनों का घर कब तक तैयार हो पाएगा?
इस वक्त आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, जिस वजह से बार बार आपका ये सपना टूट रहा है। जहाँ पे आप कोशिश करते हैं मैं कोई अपना घर बनाऊँ, वहीं जाकर आपको अपना फाइनेंशियली कुछ ना कुछ इशू हो जाता है। आपके ऊपर लोन की भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो आप अपना लोन का सबसे पहले डिस्प्यूट क्लियर करें, जो आपके पास्ट लोन्स चल रहे हैं वो क्लियर करें। उसके बाद आपका आगे का जो टाइम है उसमें आपको बहुत देखते हैं आपका कब तक बनेगा चांसेस। अभी आप किसी ऐसी सिचुएशन में भी ट्रैप्ड हैं जो घर बनाने का सपना आपका इसीलिए हो रहा है कि मैं अपनी घर बना लूं, क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशंस आपकी लाइफ में चल रहे हैं रिलेटेड टू your relationships और रिलेटेड टू your career, जिसमें आप बहुत ट्रैप फील कर रहे हैं, लेकिन वो धीरे धीरे करेंगे, आप उस पर वर्क करेंगे तो वो निकल जाएगा। और आने वाले दो साल तक आपका, अगर आप अपना काम सही से करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, तो दो साल के बाद आपके जो चांसेस हैं अपने घर बनाने के पूरे होंगे। तब तक आप सबसे पहले अपने पास्ट के लोन्स को क्लियर करें, क्योंकि लोन्स वाला मुझे दिख रहा है कि है आपकी ऐसे इशू, तो आप ये करेंगे तो धीरे धीरे करके आप आगे अपना घर बना पाएंगे।
जी, आगे बढ़ते हैं और रंगोली जी का ये सवाल हमारे पास आ चुका है। लिख रही हैं कि इनकी जो सिस्टर हैं वो किसी को पसंद करती हैं, क्या उसकी लव मैरिज होगी या अरेंज होगी? क्योंकि इनके घर वाले चाह रहे हैं, लिख रही हैं कि घर वालों की इच्छा है इनके पेरेंट्स की कि उनकी मर्ज़ी से शादी हो, लेकिन जो इनकी सिस्टर हैं वो लव मैरिज करना चाहती हैं।
जी, अभी चेक कर लेते हैं।
तो देख लेते हैं रंगोली जी कार्ड्स क्या कह रहे हैं, आपके सिस्टर के मन से शादी होगी या आपके पेरेंट्स के मन से शादी होगी?
रंगोली जी, आपके सिस्टर के पूरे चांसेस हैं लव मैरिज होने के, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपनी सिस्टर से जब आप कहेंगे कि वो मतलब कि अपनी फैमिली को वो मनाएंगे, आप मिल के अपनी फैमिली को मनाएं, मान जाएंगे। थोड़ा सा टाइम लेंगे क्योंकि लव मैरिज में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत टाइम तो लग ही जाता है। कहीं तो बहुत ईजिली मान जाते हैं, लेकिन कहीं बार ऐसा होता है फैमिलीज़ में कि हाँ वो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। बट आप अपनी फैमिली को मनाएं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फैमिली के सपोर्ट से ही शादी करनी आ, सही रहेगी, अदरवाइज़ आगे जाके प्रॉब्लम भी उसको फेस करनी पड़ सकती है। इसीलिए कह रहे हैं लव मैरिज अगर करना है तो फैमिली के सपोर्ट से करें, हो जाएगी, बट फैमिली के सपोर्ट को ज़रूर ले। और फैमिली मानेगी कि नहीं वो भी एक बार चेक कर लेते हैं हम। आपकी फैमिली मान जाएगी, थोड़ा सा टाइम दें, आप अभी मत मनाना अपनी फैमिली को, एटलीस्ट फॉर जून के बाद आप एक बार जून में ट्राई करना। जून में अगर आप मनाएंगे तो थोड़ा सा रहेगा, बीच बीच में थोड़ा बहुत उनको देते रहना कि हाँ भाई मुझे ऐसा कुछ है, और प्रॉपरली जून में अगर आप उन्हें समझाएंगे बैठ के तो तब तक थोड़ा सा चांसेस हैं कि वो मान जाएंगे और पक्के चांसेस तो उसके बाद शुरू हो ही जाएंगे। Thank you.
जी, यानी कि थोड़ी-थोड़ी डोज दी जाए कि ये करना है और उसका जो पूरा खुलासा करना है वो समय आने पे किया जाए।
जी जी, वो जून में हो जाएगा।
जी, आगे बढ़ते हैं। पीहू जी की ये मेल है हमारे पास, लिख रही हैं कि इनके विवाह को पाँच साल हो चुके हैं लेकिन संतान नहीं है, क्या ये समस्या हल होगी?
पीहू जी का देख लेते हैं।
देख लेते हैं पीहू जी कि आपके घर में खुशखबरी कब तक आएगी और क्या उपाय हो सकता है, ये भी जानेंगे।
बिल्कुल आने के चांसेस हैं, लेकिन अभी थोड़ी सी आपको मेडिकल इश्यूज हो सकता है आ रहे हैं, जिस वजह से आपको ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। आप एक अच्छे डॉक्टर से अपना ट्रीटमेंट करवाएं, क्योंकि मेडिकल इश्यूज़ हैं। अगर आपको अभी तक नहीं पता है कि मेडिकल इश्यूज़ की वजह से हो रहा है तो आप देखें कहीं ना कहीं एक प्ले, प्लेनेटरी की भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। आप जुपिटर बृहस्पति के दिन, थर्सडे के दिन आप उपाय करें, थर्सडे के दिन पीली चीज़ों का दान करना शुरू करें और साथ ही साथ आप गणपति जी की भी पूजा करें, गणपति मंत्र का चैंटिंग करें वेडनेसडे को। और वेडनेसडे से शुरू करके आपने ये डेली करना है, गणपति जी की चैंटिंग करनी है। और साथ में आपने गोपाल चालीसा का भी पाठ करना है। अगर आप गोपाल चालीसा बहुत अच्छी मानी जाती है संतान योग के लिए, तो अगर आप गोपाल चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको बहुत जल्दी कंसीव होने के चांसेस हैं। और साथ साथ जो मेडिकल इश्यूज़ क्रिएट हो रहे हैं वो तो आपको डॉक्टर ही बताएंगे, लेकिन जो प्लानिटरी प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो मैंने आपको बता दी, आप उस पर वर्क करें तो बहुत जल्दी आपके चांसेस हैं कि आपको अगले दो साल के अंदर अंदर आपको खुशखबरी मिल जाएगी।
शीनम जी, आपसे जानना चाहूँगी कि जिन रेमेडीज़ की हम बात कर रहे हैं वो जीवन पर किस तरह से असर करती हैं और करती भी हैं या नहीं करती हैं?
देखिए, रेमेडीज़ के बारे में मैं आ, मेरे पास बहुत से ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो कहते हैं कि हमारी लाइफ, हमें हम तो रेमेडीज़ कर रहे हैं लेकिन हमें तो कोई असर ही नहीं हो रहा है। तो मैं उनको ये चीज़ समझाना चाहूँगी कि आप रेमेडीज़ कर तो रहे हो, लेकिन वहाँ कहीं ना कहीं आपके थॉट्स भी तो नेगेटिव हो रहे होंगे ना, जिस वजह से आपको वो रेमेडीज़ असर नहीं कर रही हैं। अगर आपको कोई भी रेमेडीज़ करनी है, हम रेमेडीज़ क्या होते हैं, उपाय, उपाय क्या होते हैं, जब हम उपाय कर रहे हैं तो हमें भगवान पे और उन उपायों पे विश्वास रखने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब विश्वास करेंगे तभी तो हमें उसके रिजल्ट मिलेंगे ना। अगर आप विश्वास करके रेमेडीज़ करते हो, समटाइम्स क्या होता है कि रेमेडीज़ करते करते भी हमारी लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, तो आपने ये नहीं सोचना है कि अरे हम तो रेमेडीज़ कर रहे हैं लेकिन अभी भी हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो वो एक टेस्ट होता है भगवान की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से, वो होगा, लेकिन आपने फेथ नहीं खोना है। आपको यही चीज़ सोचनी है कि नहीं, ये कर रहा हूँ उपाय तो ये मुझे असर देगा। कई बार एक परसेंट चांसेस हैं कि हाँ ठीक है तो चेंज किए जाते हैं, लेकिन ट्रस्ट करिए, अगर आप सच्चे दिल से फेथ के साथ कोई भी रेमेडी करते हैं वो आपको सौ परसेंट असर करती है और ऐसा कोई चांस ही नहीं है कि नहीं होगा। वो आपके कर्म है, आप करेंगे सच्चे दिल से विश्वास के साथ करेंगे तो आपको ज़रूर उसके रिजल्ट्स मिलेंगे।
बहुत छोटे-छोटे उपायों से आपने लोगों की बड़ी-बड़ी समस्याओं का समाधान बता दिया है और इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे अपने दर्शकों की ओर से। तो इतना कहूँगी कि आप यहाँ पर आई, इतनी अमूल्य जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Thank you, नमस्कार।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।